दोस्तों फाइनली आप लोगों के सामने है iQOO Z8 series. ये स्मार्टफोन सबसे अहम चीज़ इसमें ये देखा गया है कि ये 2x portrait shots capture पर है, जो कि Z8 में 64 मेगापिक्सल्स का और 2 मेगापिक्सल्स का डुअल रियर कैमरा का सेटअप है और जो कि काफ़ी देखने में यूनिक लग रहा है। यहाँ पे वर्टिकल शेप में है, दो कैमरे का मॉड्यूल है और देख सकते हैं कि राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा है एक लंबी सी स्क्रीन के जैसे ही फ्लैश स्क्रीन और पीछे iQOO का ब्रांडिंग यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो शुरुआत करते हैं इसके प्राइस के हिसाब से। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं फीचर्स स्पेसिफिकेशंस, जहाँ पे डिस्प्ले से शुरुआत होती है 6.64 इंच की फुल HD+ display दी गई है, जहाँ पर रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज़ का होगा। प्रोसेसर की बात करें तो ये ऑक्टा कोर डायमेंसिटी 8200 प्रोसेसर से हैं, जो कि बैटरी बैकअप की बात करें तो इसमें 5000 mAh की बैटरी है और 120 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। अब यहाँ पे स्टोरेज के मामले में Z8 में ज़्यादा से ज़्यादा मतलब 12 GB LPDDR5 RAM और 512 GB UFS 3.1 storage दी है। iQOO Z8 में ऑपरेटिंग सिस्टम के मामले में Android 13 पर बेस्ड है और Origin OS 3.0 पर काम कर रहा है। कैमरे की सेटअप की बात करें तो इसमें 64 मेगापिक्सल्स का पहला कैमरा है और 2 मेगापिक्सल्स का दूसरा कैमरा है और ये आपको फ्रंट में 16 मेगापिक्सल्स का सामने देखने को मिल रहा है सेल्फी कैमरे के लिए। सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे साइड फेसिंग फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जहाँ पर आपको सारी चीज़ें। अब यहाँ पे थोड़ी सी नज़र अगर हम डालें iQOO Z में थोड़ी सी, जैसे कि वेरिएंट है 6000 mAh की बैटरी, मैंने बताया कि ये भी आ सकते हैं iQOO Z के सामने होम। और एक और स्मार्टफोन है iQOO Z8X को, तो सेम सेम फीचर्स में कहीं ना कहीं लॉन्च होने वाला है। और प्राइस को लेकर अगर जहाँ तक मैं बात करूँ दोस्तों तो ये iQOO Z8 और iQOO Z8X दोनों ही थोड़े से ऊपर नीचे प्राइस हो सकते हैं। और इंडिया की लॉन्चिंग की डेट बात करूँ तो ये आपको कहीं ना कहीं अगले महीने, मतलब कि कह सकते हैं इसी सितंबर में लॉन्च होगा, लास्ट या मिड तक। और इंडिया की लॉन्च डेट भी कंफर्म की गई है, लेकिन डेट अभी तक पूरी तरह से कंफर्म नहीं हुआ है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो यहीं तक थी। वीडियो अगर पसंद आए जब लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।